सिप्रफात मेरी प्रेविद्यार्थियों आप सभी का हार्दिक स्वागत है कक्षा सात्मी के e-learning हिंदी के व्याकरण के कक्षा तो स्टूडन्स आप लोग जानते हैं हम लोग पुनट चर्चा कर रहे थे तो मैंने टेक्स्ट की पुनट चर्चा मा भारत के साथ आप लोगों की खत्म कर ले थी तो व्याकरण में हमने जो पढ़ा था वो था संधी शब्द विचार के अंडर परियावाची शब्द उसके बाद हमने पढ़ा था प्रतिय फिर हमने पढ़ा था संग्या और उसके बाद हमने पढ़ा था ले तो मैं जितना हो सके दो लोग क्लासे में आप लोगों के ग्रैमर को समप कर देने की खोशिश कर दी हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं तो नए सीरे से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है जस एक रिमाइंजर मैं आप लोगों को देना चाहती हूं चुक है लोके ईकसिस लिए क्लीर जो चाप्टेर को अच्छे से पढ़िए और व segurança प्राक्टिस कि जी कि बहुत अच्छे ढ़नीक के लिए आपके चाप्टर की परख करते हैं इसलिए उनको चांना बहुत जरूरी होता है तो संधी चैप्टर हमने पढ़ा था संधी क्या है दो वर्णों के मेल से उनके मूल रूप में जो परिवर्तन या विकार आता है उसको संधी कहते हैं संधी विक्षेद चैप्टर में नय शब्द को वापस पहली अवस्था मिला देते हैं तो संधी के भेद हैं सवर संधी वियंजन संधी और विसर्ग संधी तो स्वर संधी के जो भेद है वो त्रूटल 5 है दीरग संधी ऋड़ी संधी वर्थी संधी यण और अयादी संधी तो सबसे पेले दीरग संधी बीरग संधी का एक उदाहराण बता देती हुआ याप लोग पढ़ चुके हैं मुझे बता है और हम लोग पीनल चर्चा कर रहे तो आप लोग अगर डीटियल्स में फिर भी अगर किसी को जरूरत है तो पुराने वेडियोस आप लोग इपोटल से प्ले करके सुन सकते हैं दिए संधी का एक एक एक्जामपल जैसे रजनी जोड इंदू रजनींदू ठीक है बड़ी एकी मात्रा हो जाती है गुण संधी में स्वा जोड इच्छा स्वेच्छा एकी मात्रा लग जाती है व्रधी संधी में लोग जोड एशना लोग कैशना ठीक है फिर यण संधी में अती जोड अधिक अत्यधिक अच्छा उसके बाद है हमारा अयादी संधी इसमें जैसे गै जोड इका गाई का गै जोड इका गाई का ठीक है अभे व्यंजन संधी में हमारे पांच नियम है जैसे कि दिक जोड गज वाक जोड मैं वंग मैं संधी जोड छेद संधि छेद च ठीक है अधाचा आजयाता संधिछ परी जोड नाम परी राम अण टीक है मुधधनिया होता है उसका फ्रहेद उत्जोर चारण ऊचारण ठीक है अब है विसर्ग-संदी यशह जोडगान यशोगान ठीक है निह जोडभय मिरभय निह जोडचल निश चल तीनों अलग-अलग सब प्रयोग हो रहें समझ में आ रहे हैं आपको नहीं जोड संतान निसंतान स निसंतान फिर दुह जोड कर दुश कर और कहीं पहीं पर विसर्ग का लोग हो जाता है जैसे नहीं जोड रोग नी रोग फिर अतह जोड कर लिख देना होता है जैसे अंतह जोड करण अंतह करण ठीक है इस आपके एक् यहां पर एक शब्द है वी रोचित शब्द क्या है यह गुण संधी के अंडर आता है फिर एक शब्द है महेश शब्द किसके अंडर आता है महेश शब्द जो है हमारा गुण संधी के अंडर आता है तो यह ऐसे एक्सरसाइस हैं और साथ में संधी विच्छेद हैं पर बहुत सारे संधी विच्छेद आक्चली दिये गए हैं तो इनको आप लोगों को एक बार पुनर चर्चा जैसे अभी क्लास में हो रही है वैसे आ परियाएवाची शब्द का मतलब तो होता है समारार्थी शब्द सेनोनिम्स जब उसी एक शब्द का सिमिलर मीनिंग वाला हम दूसरा शब्द लिखते हैं तो उसका परियाएवाची होता है इसको पढ़ाने का कुछ नहीं था यह तो आप लोगों को लर्ण करना है जैसे स कर था क्यां पानी याद करेंगे उसके बाद आर्ण को तो लिखे ज מה रहत करेंगे उसके बाद आपको जितने भी अशरसााइस जो भी दिये जैए आप उनको कर मार तो फिर परियाएवाची को अच्छी को तो चैंको तो अच्शी से प्राथियागे म toughest अब जना principle समय में लिभत लोगल और तो क्या थैं के इसके बाद इसके बाद क्या है क्या था हमार कि जाना स्वाड़्या और अंत में लगाये वाला स्वेस्ट कूला कि है को तो है फॉल्जा भूल्द आहिक episode होता है की शब्द कैसे चेंज होते हैं देखिए जैसे कि एक प्रतिय अन और उसमें मूल शब्द है मोहन तो वन जाएगा मोहन मतलब क्या होता है कि इसमें इनके योग से बने शब्दों को मतलब कैसे होता है कि जो प्रतिया धातु और वा ख्रियाओं के अंत में लगकर इन शब्दों का निर्मान करते हैं जैसे कि छल एक क्रिया है तो फिर उसमें आवा डालके छलावा यह है आपका पढ़ लीजिए गा बहुत अच्छे से अब कृत्रिवाचक, कर्मवाचक, करणवाचक, भाववाचक और क्रियार्थक कर्तरिवाचक जैसे की रख में वाला लगा कर रख वाला कर्मवाचक छल में नी लगा कर छलनी करणवाचक में रेत में ई लगा कर रेती भाव वाचक लड़ में आई लगाकर लड़ाई क्रियार्थक ओड़ में ना लगाकर ओड़ ना अब है तद्धित प्रत्याई तद्धित प्रत्याई के भेद क्या क्या है करत्री वाचक तद्धित भाव वाचक तद्धित संबंध वाचक तद्धित गणना वाचक तद्धि सवा हVE लगा है तो असरों कि सोना में आ लगा कर गरंद में ऑ सब क्यों। पीया किसे बना एंवया बना लगाकर पहला रा लगा बॉस्ञ पीडित में खंड में आ लगा स्थान वाचक गुजरात ए लगा ए लगार ही उसके बाद साधरिशिय वाचक लाल में सा लगार जा साधरिश्य मतलक क्या देखने का यह सुनने में बदो बड़े लग रहे हैं मुझा पता है अप्लोग चैप्टर पड़ चुके आप लोग चांटे हैं बस कुछ नहीं है आप लोगों के एक्सराइजस हैं देखें मूल शब्द और प्रतिया अलग करने लिया है जैसे कि सच्चाई सच जोड आई ठीक है उसके बाद जैसे है सहायक सहाय जोड अक बनावट बन जोड आवट इस तरह से फिर हैं मूल शब्द और प्रतिया को मिलाकर नए शब्द बन जी सचित जोड अज़कर ख़ञाया जैसे कि घबराहट में कौं सा परतिय लगा है और उसके बाद है कि उचित परतियां लगाकर नए शब्द बनाई है वाक्य को लेगे मुझे पता है अच्छे से पढ़िए एक और क्लास करेंगे अर उसमें व्याकरण के बाकी जो हमारे chapters रहे गए हैं पुनर्चर्चा के लिए उनको समाप्त करने हैं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है